हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी बोर्ड परीक्षा की तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। तो आज की इस क्लास में हम कल 18 मार्च 2024 को जो आपकी इतिहास विषय का पेपर होने वाला है उस पेपर को डिस्कस करेंगे। उम्मीद करता हूं इस पेपर में से कई सारे प्रश्न आपकी बोर्ड परीक्षा में देखने को मिलेंगे। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। हम बात कर रहे हैं सबसे पहले खंड अ की, जिसमें बहुविकल्पीय प्रश्न दिए गए हैं। पहला प्रश्न आपके सामने दिया हुआ है, देखें पहला प्रश्न दिया हुआ है कि हड़प्पा सभ्यता के किस स्थल से जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। तो इसका सही उत्तर होगा कालीबंगा, जो कि हनुमानगढ़ राजस्थान के अंदर स्थित है। दूसरा, निम्नलिखित में से कौन स्त्री अलवार संत है? अलवार संत कौन से थे? जो विष्णु के समर्थक थे। तो इनमें से कौन सी स्त्री है जो अलवार संत थी? तो वो थी अंडाल। तीसरा, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? आप सबको पता होगा गुरु गोविंद सिंह ने। चौथा, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? किसने की थी? हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने। पांचवा, हम्पी के भग्नावशेषों की खोज किसने की? तो हम्पी के भग्नावशेषों की जो खोज की थी वो की थी आपके कर्नल कॉलिन मैकेंजी ने। कब की थी? सन 1800 ईस्वी में। कब की थी? 1800 ईस्वी में। छठा, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का जो गवर्नर जनरल था वो था लॉर्ड कैनिंग। कौन था? लॉर्ड कैनिंग था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सात, सहायक संधि प्रथा किसने प्रारंभ की थी? तो इसका सही उत्तर होगा लॉर्ड वेलेजली। इसमें ऑप्शन में नहीं है, गलती से प्रिंट नहीं हुआ, लॉर्ड वेलेजली। ठीक है, जो सत्रह सौ अंठानवे से लेकर 1805 तक भारत में क्या रहे थे? गवर्नर जनरल रहे थे। इन्हें सहायक संधि का जनक कहा जाता है। आठवां, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब प्रारंभ हुआ? कब हुआ? 9 दिसंबर 1946 को। नौवां, दक्षिण में हिंदी का विरोध बहुत अधिक है, यह कथन किसका है? तो यह कथन था पंडित जवाहरलाल नेहरू का। दसवां, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के जो अस्थायी अध्यक्ष थे वो थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। ग्यारहवां, प्रयाग प्रशस्ति के रचयिता कौन है? तो प्रयाग प्रशस्ति के जो रचयिता थे वो थे हरिसेन। कौन थे? हरिसेन, जो कि सम्राट चंद्रगुप्त के क्या हुआ करते थे? दरबारी हुआ करते थे। बारहवां है, महाभारत के रचयिता कौन है? आप सबको पता है महर्षि वेदव्यास। तेरहवां प्रश्न है, संस्कृत साहित्य के दो महाकाव्यों के नाम बताने हैं। किसके? संस्कृत साहित्य के दो महाकाव्यों के आपको नाम बताने हैं। तो एक आप बता सकते हैं कुमार संभव।
कुमार संभव। और दूसरा आप बता सकते हैं रघुवंश। कुमार संभव और रघुवंश। चौदहवा, ऋग्वेद के कौन से सूक्त में चारों वर्णों की उत्पत्ति का उल्लेख किया गया है? तो ऋग्वेद का जो दसवां मंडल है, दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में, दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में चारों वर्णों का उल्लेख किया गया है। ठीक है, पुरुष सूक्त में। अगला पंद्रहवा, रेशम बुनकरों की श्रेणी ने दसपुर में कौन से देव मंदिर में सहयोग किया था? तो सूर्य मंदिर में। इसमें सहयोग किया था सूर्य मंदिर में। सोलहवा, मकतूबात और तजकीरा क्या है? तो जो मकतूबात है, मकतूबात होता हुआ है लिखे हुए पत्रों का संकलन। लिखे हुए पत्रों का संकलन क्या कहलाता है? मकतूबात। यानी ये वो खत या लिखे हुए पत्र या कागज थे जो सूफी संतों के द्वारा अपने अनुयायियों और सहयोगियों को क्या करते थे, अपने अनुयायियों और सहयोगियों को लिखे गए थे। वही तजकीरा का मतलब क्या होता है कि जो सूफी संतों की जो जीवनियां हैं, उन जीवनियों का जो संग्रह है वो कहलाता है आपके तजकीरा। आपको याद रखना है कि मकतूबात सूफी संतों के द्वारा लिखे गए पत्रों का संकलन है जो सूफी संतों के द्वारा अपने अनुयायियों और सहयोगियों को लिखे गए थे। वही तजकीरा क्या है? सूफी संतों की जो जीवनियां हैं उनका संग्रह है तजकीरा। सत्तरवा, निर्गुण भक्ति के दो प्रसिद्ध संतों के नाम लिखने हैं। इसके निर्गुण भक्ति के दो प्रसिद्ध संतों के नाम लिखने हैं, सगुण और निर्गुण भक्ति। तो उनके दो प्रसिद्ध संतों के आपको नाम लिखने हैं। उनके नाम क्या है देखो, तो इसका उत्तर होगा आपके कबीरदास, तुलसीदास, सूरदास। ठीक है, ये सारे निर्गुण भक्ति के संत थे। अठारहवां है सरिया व हदीस क्या है? तो सरिया क्या होता है कि जो मुसलमान समुदाय है, मुसलमान समुदाय को निर्देशित करने वाला जो एक कानून है वो है आपका सरिया। सरिया क्या है? मुसलमान समुदाय को निर्देशित करने वाला एक कानून है जो आपके कुरान शरीफ और हदीस पर आधारित है, जो आपके कुरान शरीफ और हदीस पर आधारित है। अब हदीस क्या है? तो पैगंबर मोहम्मद की जो बातें हैं या उनकी जो परंपराओं का संग्रह है, ठीक है, वो है आपका हदीस। पैगंबर मोहम्मद के द्वारा कही गई बातों का जो संग्रह है वो है हदीस। और शरिया क्या है? तो ये मुसलमान समुदाय को निर्देशित करने वाला एक तरह का कानून है जो आपके कुरान शरीफ और हदीस पर आधारित है। उन्नीसवां, विजयनगर साम्राज्य की प्रमुख राजनीतिक खोज क्या थी? तो वो क्या थी? अमर नायक प्रणाली। अमर नायक प्रणाली ये विजयनगर साम्राज्य की एक महत्वपूर्ण खोज थी, अमर नायक प्रणाली।
बीसवा, किस निर्णायक युद्ध से और कब विजयनगर साम्राज्य का विनाश हुआ? तो उस युद्ध का नाम क्या था? तालीकोटा का युद्ध। कौन सा युद्ध? तालीकोटा का युद्ध। कब लड़ा गया? 26 जनवरी उन्नीस सौ छब्बीस जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ, पंद्रह सौ पैंसठ को। किसके बीच में? विजयनगर साम्राज्य और दक्कन सल्तनत के बीच में, जिसमें विजयनगर साम्राज्य की हार हुई और वहां से इसका पतन होना शुरू हो गया। इक्कीसवां, वह फारस, वह फ्रांसीसी दार्शनिक कौन था जो दारा शिकोह का चिकित्सक था, साथ ही जिसने सती प्रथा के बारे में बताया? तो वो कौन थे? फ्रैंकोइस बर्नियर। कौन थे? फ्रैंकोइस बर्नियर, जो दारा शिकोह के क्या थे? चिकित्सक थे और जिन्होंने सती प्रथा के बारे में भी बताया। बाईसवां, हड़प्पा लिपि के बारे में आप क्या जानते हैं? तो हड़प्पा लिपि की थी वो कैसी थी? एक तो चित्रात्मक थी। हड़प्पा लिपि कैसी थी? हड़प्पा लिपि चित्रात्मक थी, ठीक है। दूसरा इसकी विशेषता क्या थी कि इसमें चौसठ मूल चिन्हों का उपयोग किया गया है, चौसठ मूल चिन्ह, और लगभग 205 से लेकर 400 तक क्या है? अक्षर है, ठीक है। और इसमें सेल खड़ी की मुहरें, फिर तांबे की गुटिकाओं आदि के ऊपर ये लिपि लिखी गई है। तो दो महत्वपूर्ण विशेषता है कि हड़प्पा लिपि चित्रात्मक थी और इसमें चौसठ मूल चिन्ह और लगभग 205 से ले, लेकर 400 तक क्या है आपके अक्षर का उपयोग किया गया है। और ये जो अक्षर है ये सेल खड़ी की मुहरों और तांबे की गुटिकाओं पर लिखे हुए मिलते हैं। तेईसवां, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में सबसे पहले किन सिक्कों का प्रयोग हुआ? किसका प्रयोग हुआ? पंचमार्क सिक्कों का। किसका? पंचमार्क सिक्कों का प्रयोग सबसे पहले हुआ। चौबीसवां, प्रभावती गुप्ता कौन थी? प्रभावती गुप्ता कौन थी? तो ये कौन थी? ये चंद्रगुप्त द्वितीय की पत्नी थी। कौन थी? चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री, सॉरी चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी। और आपके एक राजा हुए वाकाटक राजा। कहाँ के राजा? वाकाटक राजा, जिनका नाम था रुद्रसेनादित्य। क्या नाम था? रुद्रसेनादित्य। इनकी क्या थी? ये इनकी पत्नी थी, ठीक है। पच्चीसवां, मौर्य साम्राज्य की जानकारी के लिए दो प्रमुख स्रोतों का उल्लेख करें जहां से हमें मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी मिलती है। तो एक तो है कौटिल्य का अर्थशास्त्र। क्या है? कौटिल्य का अर्थशास्त्र। तो एक तो जानकारी मिलती है कौटिल्य के अर्थशास्त्र से, और दूसरी मिलती है अशोक के जना आदेश से, अशोक के राजा आदेश से या आदेशों से।
ठीक है, छब्बीसवां, भारतीय संविधान में धर्मनिरपेक्ष शब्द कब जोड़ा गया? तो धर्मनिरपेक्ष शब्द है वो भारतीय संविधान के अंदर बयालीसवें संविधान संशोधन, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976, ठीक है, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के तहत धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़ा गया। संविधान निर्माण में कितना समय लगा? आप सबको पता है, दो वर्ष ग्यारह माह और अट्ठारह दिन। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान निर्माण के लिए उद्देश्य प्रस्ताव कब पेश किया? तेरह दिसंबर 1946 को। कब? तेरह दिसंबर 1946 को संविधान सभा की जो थर्ड बैठक थी उसके अंदर उन्होंने उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था। ये थे आपके अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न। आगे बढ़ते हैं लघु उत्तरात्मक प्रश्न। अशोक ने थम्ब को प्रतिपादन हेतु व्यवहारिक उपाय किए, कथन को समझाइए। अशोक ने थम्ब को प्रतिपादित करने हेतु व्यवहारिक उपयोग किए, क्या उपयोग किए उनके बारे में बताना है और इस कथन को अच्छे तरीके से समझाना है। इकतीसवां, सुदर्शन झील प्राचीन भारत में सिंचाई का प्रमुख स्रोत थी। उक्त कथन के परिप्रेक्ष्य में इसके निर्माण और उपादेयता को समझाइए। सुदर्शन झील जो आपके सौराष्ट्र गुजरात के अंदर स्थित है और ये जो झील है वो प्राचीन भारत में सिंचाई का एक प्रमुख स्रोत थी। इस कथन को आपको बताना है, इसका निर्माण किसने किया था और इसकी उपयोगिता क्या थी। बत्तीसवां, बुद्ध के जीवन की उन घटनाओं का उल्लेख कीजिए जिनके कारण उन्हें संन्यास का रास्ता अपनाने का निश्चय किया। बुद्ध के साथ ऐसी कौन-कौन सी घटनाएं घटित हुई जिसके कारण उन्होंने संन्यास का रास्ता अपनाया। तैंतीसवां, बौद्ध मत हिनयान, हीनयान और महायान में आपको अंतर स्पष्ट करना है। चौंतीसवां, सांची के प्रतीक लोक परंपराओं से जुड़े थे, स्पष्ट कीजिए। सांची के प्रतीक लोक परंपराओं से जुड़े हुए थे, स्पष्ट करना है। पैंतीसवां, इब्न बतूता के यात्रा वृत्तांत में भारत के सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन तथा भारतीय कृषि के बारे में क्या-क्या जानकारी मिलती है वो जानकारी आपको बतानी है। छत्तीसवां, अल बरूनी को भारत के यात्रा वृत्तांत में कौन-कौन सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ना। अल बरूनी को भारत के यात्रा वृत्तांत में किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा वो आपको बतानी है। तैंतीसवां, महात्मा बुद्ध ने महिलाओं को भी संघ में सम्मिलित होने की अनुमति क्यों दी? महात्मा बुद्ध ने महिलाओं को भी संघ में सम्मिलित होने की अनुमति क्यों दी? अड़तीसवां, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध के सबसे शक्तिशाली जनपद के रूप में उदय के क्या कारण थे, समझाइए।
उनचालीसवां, पांचवी रिपोर्ट एवं दक्कन मेगा रिपोर्ट क्या थी? चालीसवां, दामिने को से आप क्या समझते हैं? इकतालीसवां, अंतर्विवाह और बहिर्विवाह से आप क्या समझते हैं, स्पष्ट कीजिए। बयालीसवां, नियतवादियों और भौतिकवादियों से आप क्या समझते हैं? नियतवादियों एवं भौतिकवादियों से आप क्या समझते हैं? अगले है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तैतालीसवां है, मौर्य साम्राज्य कितना महत्वपूर्ण था, विवेचना कीजिए। चौवालीसवां, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति ने भारत में स्वतंत्रता संग्राम को किस प्रकार प्रोत्साहित किया, संक्षिप्त वर्णन कीजिए। पैंतालीसवां, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान विद्रोहियों में आपसी संचार के क्या-क्या माध्यम थे, वो आपको माध्यम बताने हैं। छियालीसवां, गुरु नानक और कबीरदास की शिक्षाओं पर प्रकाश डालिए। आगे बढ़े, निबंधात्मक प्रश्न, प्रश्न संख्या सैतालीस, भारत छोड़ो आंदोलन स्वतः स्फूर्त जन आंदोलन था, स्पष्ट कीजिए। साथ ही इसमें गांधी जी के योगदान का उल्लेख कीजिए। अड़तालीसवां है, किस आधार पर यह कहा जा सकता है कि सिंधु घाटी सभ्यता में आंतरिक और विदेशी व्यापार दोनों ही उन्नत अवस्था में थे, स्पष्ट कीजिए। उनचासवां है, भारत के मानचित्र में निम्न को अंकित कीजिए। सांची, सारनाथ, लुम्बिनी, बोधगया, अजंता, अमरावती, फतेहपुर सीकरी, गोवा, दिल्ली और आगरा। ठीक है, और अथवा में है कलकत्ता, विजयनगर, पाटलिपुत्र, उज्जैन, बंबई, मद्रास, कालीकट, नागपुर, शिमला और जयपुर। इन स्थानों को आपको भारत के मैप में दर्शाना है। तो ये था आपके इतिहास विषय का पेपर। उम्मीद करता हूं सारे महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए उपयोगी साबित होंगे और कल आपकी बोर्ड परीक्षा में इनमें से कई सारे प्रश्न आपके एग्जाम में छपेंगे। तो आज के लिए इतना ही। अपने दोस्तों को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि उन सभी तक ये जानकारी पहुंच सके। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।